फ्रेंस आज हम जीके का इतिहास टोपिंग करेंगे प्राचीन भारत भाग टू हम सभी को पता है कि इतिहास हमारे लिए कितना इंपोर्टेंट है हर कंपेटेटिव एक्जाम के लिए हमारा फॉस्ट कोशिन है चलिए फ्रेंस फॉस्ट कोशिन की तरफ चलते हैं फर्स्ट कोश्चिन इस हरीक वंश के किस शाषक को कुणिक कह जाता है अजात शत्रू क्या कहा अजात शत्रू हमारा नेक्स्ट कोश्चन है पहला इरानी शाषक जिसने भारत के कुछ भाग को अधिन किया था आंसर इस डैरियस नेक्स्ट कोश्चन मगद की प्रथम राजदानी कौन से थी क्या कहा मगद की प्रथम राजदानी कौन से थी राजक्रिहें नेक्स्ट कोश्चन इस सोला महाजन पदो की सुची कहां उपलब्ध है अंसर इज अनुकतर निकाय में सिकंदर महान की मृत्यूं कहां हुई थी? अंसर इज बैबिलोन में कहां? बैबिलोन में अमारा नेक्स्ट कोशन है प्रथा मगद समराज्य का उद्या किस सधी में हुआ था? अंसर इज शटी स्ताब्दी में कब हुआ था? शटी स्ताब्दी में हमारा नेक्स्ट कोशन है उज्जैन का प्राचिन नाम क्या था उज्जैन का प्राचिन नाम क्या था अंसर इस अवंतिका क्या था अवंतिका नेक्स्ट कोशन सिकंदर महार ने भारत पर कब अक्रमन किया था अंसर इस 326 इसा पुर्व नेक्स्ट कोशन पाली ग्रंथों में कि मुख्या को क्या कहा जाता था अंसर इज ग्राम भोजक हमारा नेक्स कोशन है नंद वंश का अंतिम सम्राट कौन था घन नन हमारा नेक्स कोशन है नंद वंश का संस्थापक कौन था नंद वंश का संस्थापक महापदमन थे हमारा नेक्स कोशन है सिकंदर की अक्रमन के समया उत्तर भारत पर किसका शाशक था अंसर इज नंद वंश का हमारा नेक्स कोशन है ग्रह पती का अर्थ क्या है ग्रह पती का अर्थ है धनी किसान चलिए next question की ओर मगद का कौन सा राजा सिकंदर का समकालिन था अंसर इस घंनन चलिए next question की ओर जैन धर्म के संस्थापक कौन थे? अंसर इज रिशब देव कौन थे? रिशब देव जैन धरम के 23 में तिर्थकर कौन थे? हमारा अंसर है माहवीर स्वामी माहवीर स्वामी का जनम कहा हुआ था? हमारा अंसर है कुंडा ग्राम वेशाली अंसर क्या है कुंडा ग्राम वेशाली next question महाविर स्वामी का जनम कब हुआ question है महाविर स्वामी का जनम कब हुआ 540 इसापुर हमारा next question है महाविर स्वामी के पिता का क्या नाम था Question है, महावीर स्वामी के पिता का क्या नाम था? अंस्वर है, सिद्धार्थ चलिए next question की ओर महावीर के बच्पन का नाम क्या था? हमारा question है, दोबारा सुनिए महावीर के बच्पन का नाम क्या था? अंस्वर है, वर्दमान चलिए next question की ओर महवीर ने अपना उपदेश किस भाषा में दिया था हमारा अंस्वर है प्राक्रिक्त चलिए next question कियो महवीर के प्रथम अनुर्याई कौन था हमारा question है महवीर के प्रथम अनुर्याई कौन था अंस्वरी जमाली त्री पिटक धरम ग्रंथ किन का है अंस्वर है भोद का चलिए next question की ओर किस राजा द्वारा त्रितिय भोद संगीति को सरक्षन परदान किया हमारा अंस्वर है अशुक चलिए friends, next question की ओर चलते हैं हमारा next question है सांची किसके लिए विख्यात है अंस्वर है अशोक के शी लालेक के लिए महावीर के जनम किस गोत्र में हुआ अंस्वर है जांत्रिक महावीर की माता का क्या नाम था उनकी माता का नाम था त्रिशला क्या नाम था त्रिशला चलिए नेक्स कोस्चन क्यों और गोत्म बुद का जनम कहा हुआ गोत्म बुद का जनम कहा हुआ हमारा अंस्वर है लुम्बिनी चलिए नेक्स कोस्चन क्यों चलते हैं महावीर की मृत्यू कहां पर हुई अंस्वर है महावीर की मृत्यू पावा पूरी में हुई चली फ्रेंट्स नेक्स्ट कोशन क्यों चलते हैं बोद गया कहां पर हैं? बोद गया अंस्वर है बिहार में चलिए फ्रेंट्स, नेक्स्ट कोशिन क्योंड बुद्ध के ग्रिहत्याग का परतिक क्या है? बुद्ध के ग्रिहत्याग का परतिक घोड़ा है चलिए फ्रेंट्स, नेक्स्ट कोशिन क्योंड गोतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहां पर दिया था अंस्वर है सारनात में चलिए next question है नागा अर्जुन कौन थे question है नागा अर्जुन कौन थे अंस्वर है बोध दर्शनिक next question है अमारा बुद्ध को ज्यान की प्राप्ति कहां हुई अंस्वर है गया मिल हमारा next question है हमसे जुड़े रहने के लिए प्लीज सब्सक्राइब करना नहीं भूले जो बिल्कुल फ्री है प्लीज सर्सक्राइब करें next question है त्रित्य बोध संगती कहां पर हुई थी अंस्वर है पाटली पुत्र अंस्वर है पाटली पुत्र